दोस्तो इसे बनाने के लिए मैंने लैप्टॉप की 3.7 बोल्टेज बैटरी का यूस किया है जैसे कि आप देख सकते हैं इसे मैंने स्रीस में जॉइंड कर दिया है और इन सभी में 12 बैटरियों को ऐसी 3-3 के स्रीस में जॉइंड करके 4 पैलर में लगा दूँगा यह कुछ आपके ठीग अब हो आपके अब हम इसको बहुंग इसी बनाये पहले बैटरी की जैसे यहां पर हमने 3-3 में लका लिया है बैटरी को और इसको भी अच्छी तरीके से स्रीज में जोइंट करने दिंगे और यहाँ पर एक copper का वायर लेंगे और इससे अच्छी तरीके से जोड़ेंगे कि न comme तो दोश्त आसी दें जिसकते हैं मैं च्कक्षग कुगा च्पकने के बाद इसमें हम्हेक को पर वाइर लें जो कि से चिप्टा कर तोड़ा सा इससी सानी साही बेत्री को लेकि उसके बाद निarial लें तो तोड़ा सफिप्टा कर देंगे अब हमने यह भी एक बैटरी ले लिए इसको भी फैबिक डाल के तो जृइंट करेंगे स्रीज में कि इसमें भी हम फैबिक डाल देंगे अच्छी तरीके से जैसे कि आप दे सकते हैं यह अच्छी तरीके से जुड़ जाएगी और आप यहां पर दोस्तों टेप के ct कर सकते यहां ये आपर तर मैंने 12 बैटरी का यू की टोटल तर इसको पहले हम स्रीस में 33 का स्रीस बनाएंगे 3S का स्रीत बनाएंगे फिर ये वम defence और जोड़ देंगे बैटरी को यहां भी हमने इससे में फैब्र की तो डालने के बाद अच्यां से फैनिक कह estresses चुते हमें और यह दोस्तों यह जोड़ चुकी है पूरी तरीकी से जैसे देख सकते हैं चारो बैट्री अच्छी तरीकी सा जोड़ चुकी है अब हम इसे पहली वाली की तरह स्रीज में किनेक्ट करेंगे स्रीज में तो चलिए दोस्तों हम इसे स्रीज में किनेक्ट करने स्टार्ट करते हैं एक हमने कॉपर उयर लिया ता उसे हमने चिपटा तो कर दिया है When想 मिभें कर देंगे सिख देख सकते हैं कर दिया चीब तरीके से और यहां भी एक तो थी ऑजिने श्री कर दिया हम उसके पीछे ऑच यहां पर हमने जोड़ दिया है और यह एक्स्ट्रा वायर है इसको हम कट कर लेंगे करने के बाद अब यहां पर हम इसे जोड़ देंगे तो पॉजिटिव जोड़ना है अच्छी तरीके से तो इसे जोड़ लेंगे हम आपर यह थोड़ा मेरा पीछे हो गया था कैमरा थोड़ा पीछ आगे हो गया था कोई नहीं पर मैं आपको बता रहा हूं यहां जोड़ने के बाद अब यह सोड़ी देर में आप कुछ ऐसा दिखने लगेगा जैसे देख सकते हैं आप और इस वायर को भी यहांसे हम कट कर लेंगे केम इसी हमाएं पूरा को चुड़ने के बाद पूजड़ने प्रीटिव टीव पसी पैलर में जोड़ने में कि इसको यह पूरा जाड और यह पूरा दो इसको में जोड देंगे हम Nich हम पर डबल साइट का इप यूज करा पहले हम इस तडिके से इसमें ऐड इ司क्टा देंगे पैलर की तरीके से लगा Đीगे बैटरी क blas 2 को डील से ऑच्छी तरीके से जोड देंगे अब दोस्तों जैसे कि आप दे सकते हैं यह अच्छी तिरी के से जोड चुका है सारी बैटरी को हमने पहले जोड दिया है अब हमें बस कोप लेकर यह पॉजिटिव से पॉजिटिव को अच्छी बड़िक कर जोडना आए और अनेकर टेभ से नेगितित उससे पहले हम यहाँ पर एक इन्टिमीटर लेंगे हम मेयर मटिमीटर इसके POLT चो ना पलेंगे कि ऊसकते द्बिग्टर को नपलेंगे किसने काइब डैटरी सकते थरे-maug सब्सक्राइब एक वर लेमन फॉइंट वन्टा एंपियर होता है तू एंपियर और अब यहां पर हम टेप लगा कि अच्छा तरह के चोड़ देते हैं कि अब यह दोस्तों बैटरी लाइफ टाइम चलने वाली है इसमें कोई भी बीमस का हम ने यूज नहीं किया है जी बीमस के बनाई है इस बैटरी को बहुत ही बड़ीया तरीके से वर करेगी और इसका पैकप भी बहुत अच्छा है और यह पॉजिटिव वाले इससे को जोड़ देंगे हम नेगेटिव वाले को यहां से जोड़ देंगे इससे पहले हैं मैं टेप से पूरे अच्छी तरीके से कवर कर लेंगे जिससे की बैटरी कभी भी एक दूसरे से डिस्टब ना और ना कि हिले डोले यहां से इसको हमने अच्छी तरीके से कवर कर दिया है टेप से अब दोस्तों हम यहां पर वायर लेते हैं और इसको अच्छी तरीके जोड़ देते देते इसको यहां से हम सोल्डिंग कर देंगे दोनों सैट से सोल्डिंग करने के बाद यह कुछ है आपको इस तरीके से दिखेगा जिसी देशते हैं नेगेटिव नेवटी से जोड़ दिया था हमने पॉजिट्व का पॉजिट्व से जोड़ दिया है अब चलिए दोस्तों इसको एक बार अच हम अच्छी तरीके से बॉक्स बनाते हैं जिसमें इस पैट्रिक करेंगे अच्छी तरीके से दोस्तों देख सकते हैं इस बॉक्स बनाने बनाते हैं इसको हम फैविक्स करें जिसकी चपकी जागा यह और बॉक्स बनने के बाद आपको दोस्ती कुछ किस तरीकी से दिखेग यह अब अपने हिसाप से बैटरी का बॉकश बना सकते जिसेटे आपकी बैटरी का साइज होको भी बना सकते हैं और अपको लेख फिक बना दिया है जब्स्तों करने के लिए हमने यहां हापर यह कुछ तरय ठाप की इस कर या अ किसी भी मिल रियो औzhद आ दिप करना है तो यहां पर हमने यह बोल कर लेंगे इस और इस पिन को चिदरी के शेट करेंगे और यह बोल कर लिया है यहां इसको लिकाल निकाल के कि इसमें होल कर देंगे पुल्सक्राइब कर दिया है और वोल करने के बाद थोड़ी साफ सपाइब कर लेंगे अभी इसको मैं दिखा दे रहा हूं कैसे हमें डालना इसे ऐसे डालके हमें फैब जुक्ति मदश्य आपर ऐसे करके इसे जोड़ देंगे तेसे कि आप दे सकते हैं ये चार हो चुके इसे मैंने क्लिन कर दिया था अच्छी तरीके से और इंपिन को यहां पर डालेके फैब्ली की मदश्य से चुपका देंगे फिर वहां से वायर इसके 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 डिया जैसे कि आप दे सकते हैं आप पर हमने इसको कर दिया डाइग्राम स्क्रीन में आप यहां से देख के पता कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे इसका लिंक तो आप वहां जाकर पता कर सकते हैं तो हमने पहले पॉजिट्वी उसे बैटरी के नेगेटिव में लगा दिया फिर हमने बगल वाली वैटरी में एक वायर लगाया है और फिर उसके नीचे वाली वैटरी में बाय लगा इससे यह होता है कि हमारी बैटरी को एकपल 3.7 बोल्टेज अच्छी तरीके से डिस्ट है जाए सकते हैं कि और आउम इसन निकाल लिए नीचे वाले तार भी यहां से निकाल लेंगे और ऐसी आपको ये तीनों में भी जोड़ देना है तीनों को जोड़ने के बाद दोस्तों ये कुछ ऐसा दिखेगा जैसे कि आप दे सकते हैं इसमें मैंने फोर पिन लगा रखी है फोर पिन को चार में लगा दिया जिससे कि हम एक्वल तरीके से चार डिस्टिबूट कर सकते हैं चारों बैटरी में और यह 3.7 बोल्टेज हर एक बैटरी को प्रोवाइट करें जिससे कि हमारी बैटरी न पूलेगी और न खराब होईगी और दोस्तों अब हम इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव वायर को जोड़ते हैं जैसे कि देख सकते हैं अब यहां पर इसको पॉजिटिव वायर को अच्छी तरीके से जोड़ देंगे सोल्डिंग आरें के हैल्प से अब एसी हम पीछे साइड नेगेटिव वायर को जोड़ देंगे बहुत ही अच्छी तरीके से जिससे कि हमें 11.1 बल्ल वॉल्टिज प्रोवाइड होगा इन वायरों की द्वारा और अब हम इस बैटरी पैक को इस बॉक्स के अंदर अच्छी तरीके से फिट करेंगे इन तारों को थोड़ी से इसमें फिट करना नहीं तो यह अगर इस पार्क होगे तो ब्लास्ट भी हो सकता है इसलिए थोड़ी ज्यान से इन तारों को अच्छी तरीके से अंदर डालि पर यहां से मैंने इसको थोड़ा सा चेद करके उपर से निकाल लिए इसके दो तार, आप हम बैटरी को अंदर फिट करेंगे अच्छी तरीके से, बैटरी को जैसे कि आप दे सकते हैं, मैंने फिट कर दिया है, और जो यह यह ऊपर के एक्स टार निकले हुए हैं, इसके पार भी जो एक्स्ट्रा है इसको भी ऐसी करके लगा देंगे जैसे कि आप देख सकते हैं यह बैटरी पूरी तरीके से पैक हो चुकी है अब बस हमें उपर का साइड का एक पीवीची की पाइप की सीट चाहिए होगी जिससे कि बैटरी को अच्छी तरीके से कवर कर देंगे दोस्तों हम इसी हिसाब से इस बैटरी को नाप लेंगे और इससे कवर कर देंगे और हम फैवीक्यू की लेंगे अब फैवीक्यू लेने के बाद अगल वगल यहां पर फैवीक्यू थोड़ी सी लगा देंगे जिससे कि यह बैटरी अच्छी तरीके से कवर हो जाए और इस आपको फैविकुल में एक भी कंजीसिनी करनी है और हमने फैविकुल लगाने के बाद हमने ब्लेट की है अगल वगल से कट बढ़ दिया था जिससे कि आसानी से टूट चुका है अगल वगल के जो एक्ष्टा बचे हुए थे इसके पीविजी सीट का अब हम इसे रेखमाल के हैल जो सब्सक्राइब तरीके से चिकना कर देंगे अगल वगल की साइड जिससे कि यह अच्छी फिनिसिंग हो जाएगी इसकी तो सदेश सकते हैं यह अच्छी तरीके से काम करने लगा है को दोस्ता फोड़ी काली टेप से हम इसे लगा देंगे अगर जैसे हमें बैटरी अंदर से कभी खराब हुई वैसे खराब तो नहीं हो गई है पर कभी वाई चांस अगर कुछ हुआ तो हम इसे टेप को निखटा के दुबारा बैटरी को असानी से खोल सकते हैं तो दोस्तों जैसे देख सकते ही हमारी बैटरी बनके त्यार हो गई दोस्तों अब हम इसे एक बार चेक करके देखेंगे जैसे कि आप दे सकते हैं इसको चेक करने के लिए मैंने यहाँ पर ट्रायल बोल्टेज का 0.90 एंपियर का मैंने एक डीसी फैन लिया है जो कि आपको किसी भी मार्किट से मिल सकता है इसली अच्छी तरीके से तो दोस्तों जैसे की देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से चल रहा है और बारती भी कर रही है और अब हम इसके बाद ट्रायल बोल्टेज की डीसी मोटर पांसो पच्छन वाली को भी चेक करेंगे और यह कैसे चल लएए देखिए दोस्तों बहुत भी अच्छी तरीके से चल हैं ट्रायल बोल्टेज की डीसी मोटर पांसो पच्छन वाली यह भी दोस्तों बहुत ही बढ़िया तरीके से चलती है जैसे कि आप देख सकते हैं यह बहुत है इसके एंपियर की इसलिए जादा यह स्पार्क कर रही है तो हम आज चिपका रहे हैं और इसका टॉर्क भी ब आर अन्ले मत्रम